इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता दें कि शाहपुरा भाजपा के पूर्व विधायक व गुज्जर नेता अंतर सिंह भडाना शाहपुरा पहुंचे। भडाना का स्थानीय ग्रामीणों ने डाक बंगला परिसर में साफा बांधकर व माला पहनाकर स्वागत किया। इस दौरान भडाना ने मौजूद किसानों से चर्चा की तथा बारिश से फसल के खराबे की जानकारी ली। उन्होंने किसानों को संगठित होकर सरकार के खिलाफ खड़े होकर आवाज उठाने की बात कही। भडाना ने राजस्थान में गौवंश में फैली लंपी बीमारी को लेकर गहलोत सरकार को विफल बताया। भडाना ने क्षेत्र में गिरते भूजल स्तर को लेकर चिंता जाहिर की तथा कहा कि केंद्र सरकार घर घर तक पानी पहुंचाने के लिए प्रयास कर रही है, लेकिन गहलोत सरकार की ओर से योजना को आगे नहीं बढ़ाया जा रहा है। राज्य सरकार और अधिकारी भ्रष्टाचार के आंगन में डूबे हुए हैं। पत्रकारों से बात करते हुए भडाना ने कहा कि 2023 में विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस के नेतृत्व ने दो बार सर्वे करवा लिया, जिसमें भाजपा को एक सौ छिहत्तर सीट मिल रही है। सर्वे के बाद पायलट को सीएम बनाना कांग्रेस की मजबूरी बन गई है। उन्होंने कहा, पायलट सीएम बने या गहलोत सीएम रहे, सरकार तो भाजपा की ही बनेगी।